एक साधक के लिए सबसे बड़ी दुश्मन होती है नींद कोई ऐसे कर रहा है नहीं सौद्गुरू मोबाइल फोन ये हैं वो तीन जादुई फल जो ट्रॉपिकल दुनिया में पाय जाते हैं अगर आप इसको लें तो सिस्टम की सफाई हो जाएगी ये सच में जादुई चीज है एक लिम्फैटिक या लसिका सिस्टम होता है जो आपके शरीर में तरल पदार्थों को मैनेज करता है और उन बाहरी सूखन जीवों से निपड़ता है जो आपके सिस्टम को नुकसान पहुचाते हैं और उन चोटों और सूजन या जलन जैसी तकलीफों का भी ख्याल रखता है जो हो जाती है चोट यानी केवल बाहरी चोटे नहीं बलकि कोशिकाओं के स्तर पर भी सूजन होती है उसका भी लगातार ख्याल रखा जाना होता है और ये उन अवशेशों का भी ख्याल रखता है जो तमाम नश्ट कोशिकाओं के अवशेश जो शरीर में रह गए हैं उनकी सफाई ज़रूरी है नहीं तो वह खटा होकर जहरीले बन जाएंगे और ये कैंसर की कोशिकाओं को भी संभालता है तो निश्चित ही लिम्फाटिक सिस्टम या लसिका सिस्टम बहुत महतुपूर होता है ताकि जाहिर है हमारी सेहत अच्छी रहे पर आपमें जीवंतता बनी रहने के लिए लिम्फाटिक सिस्टम को सक्री होना चाहिए तो लिम्फाटिक सिस्टम के अंगों में सबसे महतुपूर है स्प्लीन या तिली और दूसरी चीज़ें आपने शायद निकलवा दी होंगी आपके टॉंसिल्स होते हैं आपके अभी भी है या निकल गए आपका अपेंडिक्स है या गया क्योंकि आप इन दिनों डॉक्टर ऐसा नहीं कर रहे है वरना जब हम लोग बड़े हो रहे थे तो वो कहते थे कि ये करना आम बात है आप जैसे ही तेरा चौदा के हुए हम आपके टॉंसिल्स निकाल देते हैं हमारे सारे भाई बेनों में केवल मैं बचा था जिसने इने ही निकलवाय बस ऐसे ही वो टॉंसिल्स निकाल देते थे अगर किसी और सरजरी के लिए उन्होंने आपको खोला इन्डिशन में रखना बहुत ज़रूरी है ताकि आपको पता चले कि शरीर में उल्लास का होना क्या है नहीं तो ये ये बिना आपके जाने समझे क्या हो रहा है ये ऐसा होता चला जाएगा जैसे एक बीमार मुर्गी होती ना वैसे आप हो जाएंगे और तब अगर मैंने आपको आँखे बंद करके ध्यान में होने के लिए बोला क्यूंकि शरीर को एक स्तर की जीवंतता में बनाए रखना और शरीर को शुद्ध करने वाले सिस्टम का अच्छे से काम करना बहुत ज़रूरी है अगर आपको आँखें बंद करके सचेद बैठना है तो क्यूंकि एक साधक के लिए सबसे बड़ी दुश्मन होती है नींद नहीं कोई है कोई शारिश से ऐसे कर रहा है नहीं सद्गुरू मोबाइल फोन मध्यान में तो बैठना चाहता हूँ पर वो एक अलग समस्या है पर सिस्टम के अंदर जिसको लंबे समय तक ध्यान में बैठना है उसका सबसे बड़ा दुश्मन है नींद अगर आँखें बंद रख कर भी जीवन्त और सचेद बने रहना है तो ये ये बहुत जरूरी है कि आपकी लिम्फैटिक प्रक्रिया सक्रियता से चल रही है और शरीर में परियाप्त शुद्धी हो रही है इसलिए आपकी सुबह की साधना इतनी जरूरी है खासकर अगर आप हटी योग, सूरिक्रिया और शक्ति चलनक्रिया कर रहे हैं तो आपको समझना चाहिए कि आपका लिम्फैटिक सिस्टम बढ़िया है साधना इसका पका ख्याल रखेगी अगर आप 45-50 से नीचे के हैं तो साधना परयाप्त है इससे लगभग सारा काम हो जाएगा पर अगर आपने साधना देर से शुरू किया है रिटार्मेंट के टाइम पर आपने से शुरू किया है तब शायद थोड़ी और हेल्प की जरूरत पड़ेगी आप ये पका करें कि आप अपनी प्यास से थोड़ा ज़ादा पानी पी रहे हूँ थोड़ा सा ज़ादा लगभग 20-25 प्रतिश्वत ज़ादा पानी पीए मुझे कैसे पता चलेगा कि मैं परयाद पानी पी रहा हूँ अगर आप कोई दवाई या वैसी चीज नहीं ले रहे हैं और परयाद पानी पी रहे हैं तो आपका यूरिन या मूत्र बिलकुल पानी ज़सा दिखेगा इसमें कोई कलर नहीं होगा अगर आप कोई दवाई नहीं ले रहे हैं तो इसमें कोई color नहीं होना चाहिए, ये बिलकुल पानी जैसा होना चाहिए, अगर ये ऐसा नहीं हो रहा है तो इसका मतलब आप परेयाद पानी नहीं पी रहे हैं, ये जरूरी है, ये बहुत जरूरी है कि शरीर के द्रव अच्छे से manage हों, क्योंकि इन द्रवों का शरीर में ब इसे बहुतों के लिए ये अच्छे से नहीं हो पा रहा है, जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ कि कम से कम कुछ के लिए ऐसा है, अगर आप 35 से 40 साल के नीचे के हैं, तो ये होना चाहिए, आपको थोड़ा और जल्दी उड़कर और साधना करनी चाहिए, नहीं तो, एक चीज है जिसे तिर्फला कहते हैं, ये ट्रॉपिकल दुनिया के तीन जादूई फल हैं, इन्हें सही मात्रा में मिला कर, तिर्फला को, अगर आप थोड़े से पानी के साथ, या एक चमश दूद के साथ, या किसी चीज या शहिद के साथ भी ले सकते हैं, अगर आप इसे लें, तो सिस्टम की सफाई हो जाएगी, ये सच में जादूई है, मैं, क्योंकि मैं तो इसमें से कुछ लेता नहीं, पर लोग मुझे बता रहे हैं, कि जो तिर्फला यहां उपलब्ध है, यहां दुकान में, वो बहुत-बहुत बढ़ी आए, इसे होना चाहिए, मुझे तो नहीं मिले, यह तिर्फला कमाल करता है, और यह आपके लिम्फाटिक सिस्टम को सक्रिय कर देता है.